Hello Friends, Welcome to my YouTube Channel आश्या जदली इंस्पिरेशनल्स वीडियो और थॉट्स स्वागत करती हूँ आप सबका अपने इस चैनल में और बहुत अच्छा लग रहा है इस समय बच्चों के एक्जाम्स चल रहे हैं हमें Positive Thought के साथ उनको सपोर्ट करना चाहिए और Students को भी ये सहुचना चाहिए कि हमें Success जरूर मिलेगी तो Positive Thought बहुत जरूरी है Parents और Students दोनों के बीच में कई बार चोटे बच्चे पढ़ते समय प्रनिंसियेशन में बहुत मिस्टेक करते हैं और Normally Teachers या Parents बच्चे को डाटते हैं देखे इतनी बड़ी क्लास में आ गया है और फिर भी इसको एक Word का प्रनिंसियेशन प्रापर तरीके से नहीं आता तो मैं आज आपको बच्चों के बारे में ये बताना चाहूंगी या Student जो इस वीडियो को देख रहे हैं उन्हें भी इस चीज़ पर ध्यान देना है एक बहुत छोटा सा एक्जाम्पल देती हूँ एक Word होता है Student अगर हम बच्चे को एक स्पेलिंग को इस तरह से ब्रेक करके दिखाएंगे तो हमारा बच्चा जरूर सीखेगा और बहुत बड़ी-बड़ी स्पेलिंग्स भी होती हैं उन स्पेलिंग्स को हमें इस ही तरह से सिखाना है माल लिजे फर्स सेकिंद थर्ड के बच्चे हैं उनको एक स्पेलिंग आ जाती है Sunday तो सिंपल है S-U-N Sun then D-A-Y Day Sunday इस तरह से आप अपने बच्चे को स्पेलिंग्स को लर्न करवा सकते हैं माल लिजे इसी कड़ी में एक स्पेलिंग है Wednesday नॉर्मली हम लोग वेनस डे बोलते हैं लेकिन जब इसको राइटिंग प्रेक्टिस में आता है इसका स्पेलिंग आता है तो वो बन जाता है वेड नस डे डाबलू ए डी वेड एन ए एस नस डी ए वाई डे वेड नस डे लेकिन अपने सेशन में हम बच्चों को यह सिखाएंगे कि वेनस डे डी साइलिंट हो जाता है और भी बहुत स्पेलिंग होती है हम बच्चों को डाटने की बजाए उन्हें समझें और उन्हें यह बताएं कि कौन सा वर्ड किस आवाज में प्रनसियेशन किया जाता है देखिए हमारी मात्रभाषा हिंदी है और अगर हम बच्चों को स्टार्टिंग से ही इस लेविल से शुरू करें तो हमारे बच्चों को कभी प्रनसियेशन में मिस्टेक नहीं होगी और वो उसको बहुत अच्छे से सीख पाएंगे उसके लिए very beginning हम अगर स्टार्ट करें ए अ बी ब सी कर और स डिफरेंट साउंट होती है हर अलफाबेट के लेकिन English को ये भी गहा जाता है English is a very funny language इसके लिए आज कल देखे मुबाई सबके पास है मुबाईल में एक प्रनसियेशन का आप आप डाउनलोड कर सकते हैं डिक्ष्णरी का आप डाउनलोड कर सकते हैं उसमें एक माइक का उप्शिन आता है spelling डालने के बाद अगर आप speaker को on करेंगे तो या mic वाले option को on करेंगे तो आपको उस word का pronunciation accurately पता चल जाएगा और उसके लिए हमें बच्चों के साथ बैठना पड़ेगा अगर छूटा बच्चा है तो वो कुछ child operate ना कर पाए तो parents को इस काम में उसकी help करनी पड़ेगी बहुत जरूरी है positive attitude के साथ बच्चों को आगे बढ़ाना कई बार माबाब या भाई बहन बड़े भाई बहन या teachers भी बच्चों को बार बार डाटते हैं या उनका moral down कर देते हैं कि यह कभी सीख ही नहीं सकता यह बात गलत है हमेशा positive attitude रखें अच्छे thoughts देखें अच्छी बातों को सुने और बच्चों को अच्छी बातों को समझाएं बच्चों को example दे ऐसे लोगों को जिनोंने बहुत महनत करी है और आगे बढ़े हैं महनत करके ही आपको success मिलेगी तो आज के वीडियो में हमने यह सीखा कि pronunciation के लिए बहुत जरूरी है word को break करना और break करके उसके correct pronunciation को जानना last option में आप mobile का भी इस्तिमाल कर सकते हैं mobile में आप correct pronunciation को सुन कर अपने बच्चे को समझा सकते हैं साथ साथ word के meaning को समझना भी बहुत जरूरी होता है कई बार बच्चे reading में perfect हो जाते हैं but they don't know about the meaning of the sentence नहीं समझ पाते हैं कि जो हमने पढ़ा है उसका मतलब क्या है तो starting से ही हमें बच्चों को word के साथ meaning जरूर समझाना चाहिए कई बार English to English के चक्कर में बच्चा English to English तो समझ जाता है लेकिन हिंदी को वो accept नहीं कर पाता ना ही वो ये समझ पाता है इस पूरे sentence में या इस पूरे paragraph में क्या सिखाया गया है कोशिश करें अगर बच्चा animation देख रहा है कुछ ऐसे TV serials है या कुछ ऐसे app है जो education से related है जो बच्चों को आपके बहुत अच्छी knowledge दे सकते हैं तो कोशिश करें अपने बच्चों को इस तरह की help करने की वैसे मेरा suggestion यह है आज कल बच्चों के हाथ में mobile जादा आ गया है books पीछे जूटती जा रही है लेकिन books के तरू जो original message बच्चों को जाता है वो ज्यादा better है आप देख सकते हैं कि books में जो stories होती है बच्चा उसको page पलट के भी देख सकता है दुबारा भी समझ सकता है उसके word meaning को note भी कर सकता है तो कोशेश करें कि बच्चा magazines के तरू कुछ story books के तरू अपनी reading habit को और अपने pronunciation को आगे ले जाए समझ सकती हूँ इस समय आपने अपना कीमती समय मेरे इस वीडियो को सुनने में दिया बहुत बहुत धन्यवाद, thanks आप सभी का मैं चाहती हूँ कि मेरे suggestions को आप लोग implement करें मेरी channel को subscribe करें, like करें और share करें Thank you, have a nice day